कि हेलो फ्रेंड्स तो आप सबीका हमारे यूट्यूब चेनल पर स्वागत और आज की वीडियो काफी इंटेस्टेंड काफी नोलीजवेल होने वाली है क्योंकि आज की वीडियों माँ बात करने वाले हैं यह हैं मेरे पास पोको का सी 65 फॉन और आज हम करने वाले हैं इसकी जो कि मैंने भी एक नया phone purchase करा है और इसकी price की बात करी जाए ना तो इसका जो price आपको Amazon पे 82,000 रुपया मिल जाता है जबकि आपको फिलिप कार्ट पर आपको इसका जो है शाड़े 8,000 रुपया प्राइस आपको देखने को मिल जाता है बट आपको डिसकाउंट के बाद आप इसको purchase करो तो काफी सस्ते में आपको देखने को मिलने वाले है वेरेंट है इसका 4GB और आपको 118GB भी storage मिल जाती है तो इसकी unboxing करके मैं आपको दिखा जिता हूँ कि इसका जो look है design है वो कैसे रहने वाला है और इस price में आप इस वाले phones को purchase करते हो तो इस वाले phones के मेरा आपको क्या-क्या features जो देखने को मिलने वाले तो चलिए करते हैं इसकी फटा-फट पहले unboxing और देखत इसका look है design है वो कैसे होने वाला है तो गाइस यहाँ पर आप देखते हो जो जो पोको का C-65 वाला phone है इसका box आपको कुछ इस तरीक है देखने को मिल जाते है जो कि आपको यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर देखते है तो पहले इसकी unboxing करके मैं आपको दिखाता हूँ जो look है वो design है वो कैसे होने आदा तो चलिए सबसे पहले इसको seal break कर लेते हैं यहाँ पर तो मैं इसको पहले unboxing कर लेता हूँ तो अग पहले इसको unboxing करके आप यहाँ पर रखते हम side में और देखते हैं कि अब जो phone है सबसे पहले हमें ही मिलता है phone हमारा तो यहाँ पर देख सकते तो यह phone है जो कि blue color में आता है तो इसको पहले में side में रख देता हूँ तो इसके बाद अगर box को यहाँ पर unbox करें तो यहाँ पर आपको जोसे है एक mini box type आपको देखने हो मिल जाते हैं जिस पर आपको poker logo बगएर है तो इसको यहाँ पर sim tools बगएर मिल जाएगी starting में आप देखोगे तो पीछी side में इसको जैसी आप unbox करोगे तो यहाँ पर आपको यह user's manual बगएर देखने हो मिलता है बाकी कुछ नहीं है तो user's manual है कुछ documentation है तो जनम कुणली बगएर है phones के बारे में इसको operate कर सकते हो बाकी अगर देखा जाए तो box के अंदर बस आपको कुछ नहीं मिलता है यहाँ पर आपको एक charger मिल जाते है जो कि 10 वोट का charger है तो अगर charger quality के बात करें तो काफी हलका charger है काफी छोटा है तो यह आपको 10 वोट का charger मिल जाते है और जो केबल से quality है बहुत हो काफी सही है यहाँ पर premium quality का मिलता है बट जो charger है आपको हलका मिल जाते है यह box के अंदर था बाकी कुछ नहीं है box के अंदर तो case बगएर तो box के अंदर आपको नहीं मिलता है तो market से आपको अलग से purchase करना पड़ेगा अब निकालते हैं हम पर अबना phone जो कि हाँ पर इस दो phone का look है design है वो आपको कुछ इस तरीके का देखने को मिल जाते है तो यह है POCO का C65 phone जो कि अभी latest आया काफी नहीं है और काफी सस्ते price में आपको जो है एक बढ़िया phone आपको देखने को मिल रहा है जिसका look design काफी बढ़ है बेरेंट की बात करें तो 4GB RAM 128GB में आता है और मुझे लगता है कि इस price में काफी सही रहने वाल है तो जो कि हाँ पर अगा camera देखोगी तो dual camera का setup आपको मिल जाते है तो आपको इसमें जो camera मिलते है वो आपको triple camera setup मिलते है जिसमें आप देख सकते हो जो main camera वो आपको 50mm का plus 2mm का camera मिल जाते है नीचे वाले इसमें आपको देखोगी तो आपको double camera मिलते है कुछ आप इस तरीके से तो old triple camera का setup आपको इसमें मिल जाते है बट इहाँ पर जो logo है न ये बट पीछे की side में scratches बगएरा कोई दिक्कत नहीं इतनी जल्दी और नहीं आपको कोई भी fingers बगएरा वो छपेगा काफी premium look और design आपको दीखने को मिल रहे है phone के अंदर इस price में जो मुझे काफी बढ़ है लगा बागे आप खुद comment करके बताना side में आपको volume down और अब बाला मिल जाते है और यहां पर आपको side mountain fingerprint power on up की मिल जाते है बहीं पर बात करी जाए है यहां पर side में देखो के तो आपको speaker type c charging port, mic मिल जाते है sims load बगएरा मिल जाती है आप इसको जूस कर सकते हो बागी यहां पर आपको देख सकते हो जो कि आपको 3.5mm audio headphone jack देखने को मिल जाते है बागी कोई भी sensor बगएरा नहीं है तो अब मैं पहले तो phone को own करके देखता हूँ कि इस वाले phones में आपको display बगएरा भी काफी बढ़ है मिल रही है बड़ी display आपको देखने को मिल जाती है तो पहले में इसको own कर लेता हूँ तो इसके बाद यहां पर देखते हैं कि कि इस वाले phones में आपको क्या-क्या चीज़े और देखने को मिल जाती है तो वाइस यहां पर देखते हो और price के हिसाब से मिज़े comment करके बताना कि यह notch में होना चाहिए था या punch hole में होना चाहिए था तो वैसे तो notch में है camera और price के हिजाब से देखा जाए तो काफी सही है इस price में आपको punch hole camera क्या ही मिलेगा बागी यह चीज़ा आप देख सकते हो और यहाँ पर जो phone के अंदर डिस्पले है यह भी आपको 6.74 इंचिस की मिल जाती है जो कि आपको actually play डिस्पले है चलाने में काफी मज़ा आने वाले है क्योंकि इसमें आपको 90 Hz का refresh rate मिल जाता है जो डिस्पले हो काफी smooth बना देता है लेकिन उससे पहले बात करते हैं जो आपको डिस्पले मिल रही है इसमें अगर आपको इभी colors बगारा देखोगी अगर आप videos बगारा देखोगी तो यह कैसी जो performance अब हो यहाँ पर करने वाली है तो मैंने कुछ एक videos बगारा यहाँ पर लिए और इस वाले phones के अंदर आपको Android version 13 देखने मिल जाता है जो काफी latest है बागी इसकी details बगारा वो भी यहाँ पर आप देख सकते हो पांच हैने इसकी battery मिल जाती है जो मुझे काफी बढ़िया लगी और colors बगारा तो काफी phone का बढ़िया है यहाँ पर आप देख सकते हो लेकिन आप बात कर लेते हैं कि phones के अंदर देखो मैं आपको कुछ चीज दिखाता हूँ मैंने कुछ यहाँ पर videos बगारा ली है जो आपको दिखातने वाला हूँ तो यह चीज देख सकते हो इसको जो जूम बगारा है यहाँ पर फोन के अंदर देख सकते हो जो आप कुछ इस तरह के जो contents बगारा है वो यहाँ पर फोन के अंदर देखने को जो इस प्राइज में मुझे काफी बढ़िया और काफी बेस्ट लगी तो colors बगेरा में कोई भी दिक्कत बाली बात नहीं है डिस्प्ले भी काफी बढ़िया लार्ज होने वाली है तो यह colors बगेरा के मामले में भी काफी बढ़िया मुझे फोन देखने में लगा बाकि look design के मामले में यह phone आपको कैसे लगा भाई उसके मामले मुझे comment करके पर और जैसी मैं camera को open करता हूँ तो यहाँ पर आप देखोगे तो कुछ इस तरी के जो camera है वो मिल जाते है पहला options मिलता आपको time lapse का फिर आपको video का मिल जाता है और video के frame rate की बात करें तो यहाँ पर आपको देखोगे तो यहाँ पर आपको 1080p में भी और यहाँ पर आपको zoom देखने को मिल जाता है जो कि मुझे काफी अच्छा लगा इसके बाद आप photo में switch हो सकतो हो जहाँ पर photos बगएर मैंने कुछ click करी है जो मैं आपको दिखाने वाला हूँ इसके बाद आपको portrait mode का options मिल जाता है जो मुझे काफी बड़े night का options मिल जाता है जिसमें आपको 2x जो है जूम कर सकतो पचास में असका rear camera मिल जाएगा इसको भी आप जो है इसली जो है जूम कर सकतो जो 1x पर रहता है 2x पर रहता है 1x और 2x पर आप इसके बाद मैंने यहाँ पर कुछ photos बगएर है यहाँ पर shoot करी है जो मैं आपको दिखाता हूँ इसका front camera मैंने यूज कर लेता है इस price में मुझे काफी अच्छा camera लागा phones का देखने में अगर आप normally use करोगे तो उसके लिए काफी best रहने वाला है portrait mode आप चाहे जो front camera से photo click करता हो तो काफी बढ़ है मुझे देखने में लागा जैसे की background में आप देखोगे तो portrait mode जो है वो काफी अच्छे से काम क लेता है बट यहां पर देखोगे details बगएरा तो वो भी काफी clear जो है वो आपकी दिखा देता है अगर आप कोई भी colors बगएरा की photo click करता हो multiple जो है subject होते है तो बहाँ पर भी काफी अच्छे से photos बगएरा है वो यहां पर ले लेता है यहां पर देख सकता हो और जो colors बगए पर वैसे तो आपने देखोगा अभी सर्दिवा टाइम चल रहा है तो भाई धूप जो है नहीं निकल रहे है सन भी नहीं निकल पा रहा है तो ऐसे मैं इसके उपर भाई मैं वीडियो पूरी camera को अपर लेकर क्या हूं जिसमें और भी details में जिसका जो camera है वो देखने बाले बाकी ये phone आपको कैसे लगा तो मुझे comment करके जरू बताना और इस phone के आपको कौन से comparison चाहिए और इस वाले phones में gaming test आपको कौन कौन से का चाहिए वो आप मुझे comment कर सकते हो तो जिसके उपर में वीडियो लेकर क्या हूं बाकी ये phone आपको पसंद आया हो तो आप इसको purchase भी कर सकते हो बाकी वीडियो अच्छी लेगे तो वीडियो को like कर देना चैनल पे नवे तो बाई सस्क्राइब को लेना मिलते हैं आप चैनली वीडियो में जब तक के लिए जैहिन बंदे मात्रम